आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉबिक पर जो हर किसी के दिल को छो सकता है कैसे पता करें कि कोई लड़की हमें प्यार करती है या नहीं तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं लड़कियों का पहला और सबसे बड़ा सिंगनल होता है आई कॉन्टेक्ट अगर आप नोटिस करते हैं कि कोई लड़की आपको बार बार देखती है और फिर मुस्कुराती है तो समझ जाईए कुछ तो बात है आई कॉन्टेक्ट का मतलब है वो आपको नोटिस कर रही है एक और चीज जो की important है वो है extended eye contact अगर कोई लड़की आपको बार बार देखकर आँखें नहीं चुराती और लंबे समय तक आपकी तरफ देखती रहती है तो ये एक strong indicator हो सकता है कि वो आपको पसंद करती है दोस्तो एक छोटी सी टिप अगर आप भी interested हैं तो मत छोड़िये eye contact का मौका मुसकान के साथ नजरे मिलाइए अरे मेरे दोस्त मुसकान यानि तुम्हारे चेहरे की मुसकान नमबर टू बॉडी लेंग्वेज दोस्तो बॉडी लेंग्वेज भी एक important factor है अगर लड़की आपके सामने खड़ी है और तब वो अपने बाल सहलाए और अपने चेहरे को साफ करते हुए दिखे तो समझ जाईए वो आपके प्रती interested है हाथों का use करना भी एक crucial signal हो सकता है अगर लड़की आपके साथ होते हुए अपने हाथों को बार-बार सहलाती है या आपके shoulder पर lightly touch करती है तो ये भी एक positive indication हो सकती है अगर आप दोनों के बीच common interest है तो ये एक strong indication हो सकती है कि वो आपको पसंद करती है जैसे कि अगर वो आपकी hobbies को लेकर curious है और खुद भी उसमें interested दिखती है तो ये एक bonding की शुरुआत हो सकती है लेकिन आपको ध्यान देना होगा उन subtle signals पर जैसे कि वो आपके पास आके आपको पूछती है या फिर आप दोनों की बीच कोई inside joke बन गई ये सबी छोटी छोटी बाते बता सकती है कि वो आपके साथ comfortable feel करती है और आपको पसंद करती है दोस्तो verbal भी एक important role play करता है अगर लड़की आपके साथ comfortably बात करती है और आपको अपने feelings, thoughts, share करने में involve करती है तो ये भी एक positive sign हो सकती है लेकिन हाँ ध्यान रहे कभी कभी शर्मीलापन भी एक indication हो सकता है अगर वो थोड़ा सा hesitate है लेकिन फिर भी आपके सवालों का जवाब देती है तो इसका मतलब है वो आपको पसंद करती है अगर लड़की आपके online platform पर actively follow करती है आपके post पर like देती है या फिर direct message में engage होती है तो ये भी एक indication हो सकता है कि वो आपको पसंद करती है लेकिन ध्यान रहे online word में सब कुछ straight forward नहीं होता है कभी कभी virtual interactions असली दुनिया से अलग होती है इसलिए इन signals को real life interactions के साथ मिला के ही दोस्तो ये एक age old trick है लेकिन effective है अगर आप notice करते हैं कि जब आप किसी और लड़की के साथ होते हैं तो वो लड़की possessive हो जाती है तो समझ जाए वो आपको पसंद करती है लेकिन ध्यान रहे ये एक risky move भी हो सकता है इसको समझ धारी से try करें overdo ना करें वरना गरत impression भी हो स तो दोस्तो ये थे कुछ तरीके जिनसे आप समझ सकते हैं कि कोई लड़की आपको पसंद करती है या नहीं लेकिन याद रहे हर इंसान अलग-अलग होता है feelings की respect करें और समझदारी से approach करें और अगर आप समझ जाते हैं कि वो आपको पसंद करती है तो धीरे धीरे अपनी feelings को express करें तो दोस्तो आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें comment में जरूर बताइएगा और वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को like और चैनल को subscribe करने के साथ साथ notification bell को दबाना बिलकुल ना भूलें